बच्चों, कनेक्टर में आपका स्वागत है बच्चों, आज हमें ज्ञान वर्धक एवं उपयोगी पार्ट पढ़नी जा रहे हैं जिसका शिर्शक है जीवो में श्वसन आओ, शुरू करते हैं कौन पढ़ेगा पहला पन्ना? जब हम तेज दोरते हैं, तो हमारी सांसे तेज हो जाती हैं और हम हाफने लगते हैं सांस लेना श्वसन क्रिया का एक चरन है सभी जीव सुक्षम इकाईयों से बने होते हैं जिन्हें कोशिकाए कहते हैं कोशिका जीव की सबसे छोटी सवरजनात्मक और क्रियात्मक एकाई होती है जीव की प्रत्तिक कोशिका पोशन परिवहन उत्सरजन और जैनन जैसे कुछ कार्यों को संपादित करने में कुछ न कुछ भूमी का निभाती है इंकार्यों को करने के लिए कोशिका को उर्जा की आवश्यक्ता होती है हम खाना खाते, सोते, अथ्वा पढ़ते समय भी उर्जा की आवश्यक्ता होती है सभी जीवों को भोजन से उर्जा मिलती है भोजन में सवंचित उर्जा श्वसं की समय निर्मुप्ध होती है निकालते हैं इस वायों में सांस द्वारा ली गई वायों की दिल नामे कारबन डाय ऑक्साइड की मात्रा अधिक होती है हम वायो को सास द्वारा अंदर लेते हैं और उसमें उपस्तित ऑक्सिजन शरेव के सभी भागों में और अंततह प्रत्य कोशिका में लेई जाई जाती है कोशिका में यह ऑक्सिजन भूजन के विखंडन में सहायता करता है कोशिका को भोजन की विखंडन के प्रक्रम में उर्जा मुक्त होती है इसे कोशिकी ये श्वसन कहते है सभी जीवों की कोशिका में कोशिकी ये श्वसन होता है कोशिका के अंदर भोजन ग्लूकोज ऑक्सिजन का प्रयोग करके कार्बन डयोकसाईड और जल में विखंडित हो जाता है जो ग्लोकोज का विखंडन आक्सीजन के उपयोगद्वारा होता है तो यह वायव विश्वासन कहलाता है आकसीजन की अन्युपस्थिती में भी भोजन विखंडित हो सकता है यह प्रग्रम अवायविय श्वसन कहलाता है भोजन के विखंडन से उर्जा निर्मुक्त होती है इस्ट जैसे अनेक जीव वायो की अनुपस्तिती में जिवित रह सकते है ऐसे जीव अब अवायविय श्वसन के द्वारा उर्जा प्राप्त करते है इन्हें अवायविय जीव कहते है येस्ट एक कौशिक जीव है ये वायविय रूप से श्वसन करते है इस प्रक्रिया के समय अलकोहल निर्मिक करते है इनका उपयोग शराब और बीयर बनाने के लिए किया जाता है अक्सिजन के अनुपस्थिती में ग्लुकोज अलकोहल और कार्बन डायोकसाइड में विखंडित हो जाता है जिस प्रकार हमारी पेशे कोशिकाओ भी थोड़ी देर के लिए अवायविय रूप से श्वसन कर सकती है यह प्रक्रम उस समय होता है जब आक्सिजन की अस्थाई रूप से कमी हो जाती है अनेक भारी कार्यों के लिए अधिक उर्जा की आवशकता होती है लेकिन उर्जा उत्पन्न करने के लिए हमारे शरील को आक्सिजन आपरोती सीमित होती है एसस्थिती में पेशी कोशिकाय अवायविय श्वसंद द्वारा उर्जा की अतिरिक्त मांग को पूरा करती है अत्यधिक व्यायाम करने के बाद पेशियों में एठन हो जाती है जब पेशियों अवायविय रूप से श्वसंद करती है इस प्रक्रम में ग्लूकोज के अंशिक विखंडन से लैक्टिक आमल और कार्बन डायॉकसाइड बनते है लैक्टिक आमल का संचय या पेशियों में एठन उत्पन्न करता है गर्ण पानियू से इस नानत्वा शरील की मालिष करवाने पर आक्शिजन का संचलन बढ़ जाता है इसके परिणाम स्वरू पेशी कोशिकाऊ के आपोरती बढ़ जाती है ओक्सिजन की आपुर्ती बढ़ जाने से लैक्टिक आमले का कार्बन डायॉकसाइड और जल में पुर्ण तहा विखंडल हो जाता है सांस लेने का अर्थ हैAY ऑक्सिजन से सम्रुद्वायों को अंडर लेना और कारबन रय उक्षेड से सम्रुद्वायों को बाहर निकालना यहाँ प्रक्रिया उच्छ श्वसन कहला दी है जो प्रत्य जीर में होता रहता है खोई व्यक्ति एक मिनट में जितनी बार श्वसन करता है वह उसकी श्वसन दर कहलाती है अन्तश्वसन और उज्जश्वसन दोनों साथ साथ होते रहते हैं एक प्रयोग द्वारा श्वासदर की गनना कर सकते है विश्रां की स्थिती में बैट जाईए तथा बार बार सांस अंदर और बाहर कीजिए तथा उसकी गनना कीजिए थोड़ी देव दोड़िये तथा उसकी पाद सांस की गनना कीजिए इससे आपको पता शल गया होगा कि जब अतिरिक्त उर्जा की आवश्चक्ता होती है तब हमें ज्यादा उक्सिजन जरूरत होती है एजी से स्वसन करने पर हमारी कोशिकाओं को अधिक उक्सिजन की आपूर्दी होती है जो बोजन के विखंडन की दर को बढ़ा देता है जिससे अधिक उर्जा निर्मुक्त होती है इसलिए शारेरी क्रिया कलाप के बाद हमें फूख लगती है विबिन्न दैनिक क्रिया कलापों को करने में श्वसन की अब हमारी श्वसन की क्रिया विदी को जानेंगे नासा गुहां से वायू नली से होकर हमारे फेपड़ों में जाती है फेफडे वक्ष गुहां में स्थित होते है वक्ष गुहां पासरों में पसलियों से घिरे रहती है एक बड़ी पेश्य परच जो डाइफ्रां कहलाती है वह वक्ष गूहां को आदार प्रदान करती है श्वसन में डाइफ्रां और पस्लियों की गती सम्मेदित होती है अंतर श्वसन के समय पस्लियां उपर और बाहर की और गती करती है तथा डायफ्राम नीचे की और गती करता है यहां गती हमारे वक्षगुहा के आयतन को बढ़ा देती है और फेपड़े वायू से भर जाते है उच्छ श्वसन के समय पसलिया नीचे और अंदर की तरफ आ जाती है जबकि डायफ्राम उपर की और अपनी पुर्वस्थिती में आ जाता है इससे वक्षगुहा का आयतन कम हो जाता है इस कारण वायो फेफडों से बाहर धके ली जाती है हमारे आसपास की वायो में अनिख प्रकार के अनुवान्शित कन जैसे की धूम्र, धूल, पराकन, आदी होते है जब हम अंतस्वास करते है तो यहां कन हमारे नासा गुहा में उपस्थित रोमों में फस जाती है यदि पी ऐसे कन नशा गुहा के पार चले जाते है इस गुहा की कोमल परत को उत्तिर जित करते है जिसके परिनार स्वरूप हमें चीकाती है चीकने से अनुवांशित कन वायू से बाहर निकल जाते है इस प्रकार केवल स्वच्च वायू ही शरीर के अंदर प्रवेश कर पाती है चीकते समय हमें नाप को ढख लेना चाहिए जिससे बाहर निकले हुए कन किसी और द्वारा न ग्रहन किये जा सके अपने शरीर में हम इन गती विदियो को आसानी से अनुभोग कर सकते हैं गहरी सांस लीजिए तथा अपनी हतिली उदर पर रखिए उदर की गती को अनुभोग कीजिए दुम्रपान फेंफलो को हानी पहुचाता है इससे अवश्य बचना चाहिए क्योंकि यह कैंसर को आवाहन देता है श्वसन के दारान वक्ष गोहा के अमाप में एक बरिवर्तन होता है एक गहरी सांस लीजिए किसी मापन फीते से वक्ष का अमाप लीजिए पुनव विस्तारित होने पर वक्ष का अमाप लीजिए प्रयोग द्वारा समझने की कोशिश करेंगे प्लास्टिक की चोड़े मुवाली एक बोतल लीजिए इसे पेंच से काट कर अलग कर लीजिए वाय के आकर की काच अत्वा प्लास्टिक की एक नली दीजिए बोतल के ढकन में एक ऐसा छीद रटीजिए जिससे यह नली आसानी से निकल जाए नली के साखेत सीरे पर दो गुबारे बिना फुले हुए लगा दीजिए नली को बोतल में लगा दीजिए बोतल का धकन लगा दीजिए तथा उसे इस प्रकार सिल बंद कर दीजिए कि वायू रुद हो जाए बोतल के खुले पैंदे पर रबड अथवा प्लास्टिक को प्लास्टिक के एक पतली शीर तांकर किसी रबड बैंड की सहायता से बांद दीजिए फेवरों में होने वाले प्रसार को समझने के लिए रबड की परत को पकड़ कर आधार से नीचे की और खीजिए गुबारे को देखिए आपको परिवर्तन दिखाई देगा इससे हम श्वसन की क्रियाविदी को समझ सकते हैं बहतर जीवन के लिए अच्छा श्वास आबर्शक है नियमित परंपरागर श्वसन वियायम से हमारे फेवरों में वायू को अंदर लेने की ख्शमता बढ़ाता है इस प्रकार हमारे शरीर की कोशिकाओं को ज्यादा ऑक्सिजन की आपुर्दी होती है जिसके फलस्वरूप अधिकुर्चा उत्पन्द होती है एक उदाहरे द्वारा समझने की कोशिश करेंगे कोई पतली पर्खनी ली लीजिए जिसमें कारक लगा हो पर्खन्दी में थोड़ा सा ताजा बना चूने का पाने डालिये प्लास्टिक की एक नली को पर्खन्दी के में इस प्रकार डालिये कि वहाँ चूने के पानी में डूप जाए अब नली के द्वारा धीरे धीरे चूने के पानी में फूंक मारिये चुने के पानी में अब परिवर्तन देख सकते हैं हाथी, शेर, गाय, बकरी, मैंधक, छिपकली, सर्प और पक्षियों आदी, चंतुव की वक्षगूहा में मनुश्यों के जैसे फेपड़े होते हैं कौकरोच के शरीर बशर्व भाग में छोटे-छोटे छिद्र होते हैं अन्या कीटों के शरीर में भी इस प्रकार के छिद्र होते हैं यह छिद्र स्वास रंद्र कहलाते हैं कीटों में गैस के विनिमय के लिए बायू नदियों का जाल फिजा होता है स्वास रंद्र से श्वास मलों में जाकर शरील में विसरित होती है और शरील की प्रतिक कोशिका में पहुंचती है इसी प्रकार कोशिका उससे कारबन डायोकसाइड नालों में आती है और स्वास रंद्र से बाहर निकल जाती है स्वास नाल अथ्वा स्वास प्रनाल केवल कीटों में ही पाय जाते है जन्तुओं के अन्य समुह में ऐसे व्यवस्ता नहीं पाय जाती हम जल में सास नहीं ले सकते किन्तु ऐसे जीव हैं जो जल में रहते हैं जो जल में श्वसन करते हैं मचलियों में क्लोम या गिल पाई जाते हैं, क्लोम जल में गुली ऑक्सिजन का उपयोग करने में उनकी सहायता करते हैं, क्लोम तवचा से बाहर की और निकले होते हैं, क्लोम में रख्तवाहिनियों की संच्छा अधिक होती है जो गैस विनुवय में सहायता करती हैं, अन्य ज कोशिकाव में भी ऑक्सिजन का उपयोग अन्य जीओं की भाती ही ग्लूकोज के कार्बन डियोकसाइड और जल के विखनन के लिए किया जाता है। पादप में प्रत्तिक अंग वायू से स्वतनत्र रूप से ऑक्सिजन ग्रहन करके कार्बन डियोकसाइड को निर्मुक्त कर सकता है। पादप की पत्तियों में औक्सिजन और कार्बन डियोकसाइड के विनिमय के लिए सुक्ष पुचिद्र होते हैं, जो रंद्र कहलाते हैं पादप की अन्यसभी कोशिकाओ की तरह मुल्क कोशिकाओ को भी उर्जा उत्पन्न करने के लिए उक्सिजन की आवशक्ता होती है आओ बच्चो अब हम अपना ज्यान पखेंगे 1. कोशिकाय किसे कहते है 2. जिवों में कोशिका की क्या भूमिका होती है 3. जिवों को उर्जक कहा से मिलती है 4. श्वसन प्रक्रम क्या है 5. कोशिक ये श्वसन किसे कहते है 6. वायविय श्वसन किसे कहते है 7. अवायविय श्वसन किसे कहते है 8. अवायव या जीव किसे कहते हैं? 9. जब हम सांज छोड़ते हैं तो कौन सी गैस की अधित्ता होती है? 10. यिस्ट क्या है? 11. क्या हमारी पेशी कोशिकाए अवायव या रूप से श्वसन कर सकती है? अगर हां, तो कैसे? 12. अधिक व्यायव करने की पाद मास्पेशों में आइधन क्यो होती है? 13. मास्पेशों में आइधन को किस प्रकार ठीक किया जा सकता है? 14. सांस लेने का क्या अर्थ है? 15. अंत श्वसन किसे कहते हैं? 16. उच्छ श्वसन किसे कहते हैं? 17. श्वसंदूर किसे कहते है 18. हम साथ कैसे लेते है 19. डायफ्राम क्या करती है 20. हमेची क्यों आती है 21. दुम्रपान क्यों हानिकारक है 22. स्वासरंगर किसे कहते है 23. स्वासप्रनाल या वातक किसे कहते है 24. मचली या सांस लेने के लिए किसकी सहायता लेती है 25. रंद्र किसे कहते है शाबाज बच्चों, बहुत अच्छा प्रयास है आओ अब उत्तर जाने प्रश्न क्रमांकर एक का उत्तर है सभी जीव सुक्षमे इकाईों के बने होते हैं जिनने कोशिकाय कहते है कोशिका जीव की सबसे छोटी सवरजनात्मक और क्रियात्मक हिकाई होती है 2. प्रतिक कोशिका पोशन परिवहर उत्सरजन और जनन जैसे कुछ काया को संपादित करने में कुछ न कुछ भुमी का निभाती है 3. जीवों को उर्जा भोजन से मिलती है 4. सांस लेना श्वसन प्रक्रम का एक चरण है इसमें हम पहले स्वासदारा वायू को शरीर के अंदर ले जाते हैं फिर हम सांस छोड़ते हुए वायू को शरीर से बाहर निकालते हैं जिसमें कारबन डियोकसाइड की मातरा अधिक होती है 5. कोशिकाव में ऑक्सिजन भोजन के विखंडन में सहायता करती है भोजन के विखंडन के उर्जा मुक्त होती है इसी कोशिकी ये श्वसन कहते है 6. जब ग्लूकोस का विखंडन आक्सिजन के उपयोग द्वारा होता है तो यहाँ अवायविय श्वसन कहलाता है 7. जब पूर्जन का विखंडन आक्सिजन की अनुपस्तिती में भी हो सकता है तो यहाँ प्रक्रप अवायविय श्वसन कहलाता है आठ ऐसे जीव जो अवायविय श्वसन के द्वारा उर्जब राफ्ट करते हैं उन्हें अब अवायविय जीव कहते हैं नौ जब हम सांस छोड़ते हैं तो कार्बन डाय ओकसाइड गैस की अधित्ता होती है 10. ये स्वेक कोशिकी जीव है जो अवायविय रूप से श्वसन करते हैं और इस प्रक्रिया के समय अलकोहल निर्मित करते हैं इसलिए इनका उपयोग शराब और बियर बनाने के लिए किया जाता है 11. हमारी पेशी कोशिकाएड भी अवायविय रूप से कार्य करती है यह प्रक्रम उस समय होता है जब ऑक्सिजन की कमी हो जाती है हमें कार्यों के लिए अधिक उर्जा की आवशकता होती है हमारे शरील को ऑक्सिजन की आपुरती सिमित होती है ऐसे स्थितियों में पेशी कोशिकाएं अवायविय श्वसंत्वारा उर्जा की अतिरिक कुमांग को पूरा करती है बारा, जब पेशिय अवायविय रूप से श्वसं कर दी है तो इस प्रकरन में ग्लुकोज के वामशिक विखंडन से लैक्टिकामला और कार्बन डैयॉकसाइड बनते हैं लैक्टिकामला का संचेयन पेशियों में एंधन उत्पन्न करता है गर्म पानी से स्नान करने अथवा शरीर की मालिच करवाने पर हमें अइंधन से आरा मिलता है ऐसा करने से रख्ट का संचरन बढ़ जाता है जिसके परिनामस्वरूप, पेशिक, कोशिकाओ को आपूरती बढ़ जाती है ओक्सिजन की आपरती बढ़ जानों से लेक्टिक आमल का कार्बन डाय ओक्सिड और जल में पूर्ण विखंडन हो जाता है 14. सांस लेने का अर्थ है ओक्सिजन से सम्रुद्वायों को अंदर खीचना तिथा कार्बन डाय ओक्सिड से सम्रुद्वायों को बाहर निकालना कोई व्यक्ति एक मिनुट में जितनी बार श्वसन करता है वह उसकी श्वसन दर कहलाती है 18. हम अपने नासा द्वारा से वायो अंदर लेते है 19. यहाँ एक बड़ी पेशिय परत है जो वक्ष गुहा को आधार प्रदान करती है 20. जब अनेक प्रकार के अनुवाँ शितकन हमारी नासा गुहां में उपस्ति त्रोमों में फस जाते है तब वे गुहां की कुमल परत को उतेजित करते है जिसके परिणाम स्वरुप हमें छीक आती है और अनुवाँ शितकन वायों के बाहर निकल जाते है 21. धुम्रपान फिर्पडों को क्षती पहुँचाता है इससे कैंसर होने की संभावना रहती है 22. कौकरोज के शरीर के पसर्व भाग में छोटे-छोटे छिद्र होते है अन्य कीटों के शरीर में भी इस प्रकार के छिद्र होते है यह छिद्र स्वासरंत्र कहलाते है 23. कीटों में ग्यास के वीन में के लिए वायो नलियों का जाल बिच्छा होता है जो स्वास्प्रना या वादक कहलाते है 24. मचलिया सांस लेने के लिए क्लों की सहायता ले दी हो 25. पादप की पत्तियों में ऑक्सिजन और कार्बंडे उक्सेड के वीन में के लिए सुख्ष में चिद्र होते है जो रंद्र कहलाते है बच्छों आज का पार्ट समाथ हुआ आशा है कि आप सबको पसंद आया होगा तन्यवाद